नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भारत भूषण है, आप देख रहे हो JCB computer. फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आपके पास किसी भी तरह का ONU है, जैसे कि BSNL में जो भी router लगते हैं उनको ONU बोलते हैं। हमारा जो jio fiber है, airtel fiber है, उसमें भी ONU ही लगते हैं। तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा उसकी सेटिंग आप किस तरह से कर सकते हो। सबसे पहले तो आपने अपने router को अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लेना है, या वायरलेस या लैन के साथ, जैसे कि हम उसको कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो ये नाम आया हुआ, ये कनेक्ट है, तो मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपने उसको ओपन करना है, उसका आईपी एड्रेस है उसके पीछे लिखा दिखाई देगा आपने। जैसे कि मेरे ONU का आईपी एड्रेस है one nine two dot one six eight dot one dot two double zero, यहाँ पे करेंगे। उसके बाद फ्रेंड आपने यहाँ पे यूज़र नेम और password डालना है। अभी मैंने ये UBIQCOM का जो router है को कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ। आप इसी तरह से साइरोटेक का है या digisol का है, आप उसको भी इसी तरह से कॉन्फ़िगर कर सकते हो। इसका यूज़र नेम और password इसके पीछे लिखा था तो मैं इनको डालता हूँ यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करता हूँ। लॉगिन होने के बाद आप इस तरह से आ जाओगे फ्रेंड्स। उसके बाद आपने नेटवर्क पे आना है। नेटवर्क पे जाके आपने जो सबसे पहले प्रोफाइल बनी हुई है इसको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद यहाँ पे आप देखोगे ऐड न्यू का ऑप्शन आ जाएगा, आपने ऐड न्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद जो ब्रिज है इसको आपने router पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे I P V four पे क्लिक करना है फ्रेंड्स। उसके बाद आपने यहाँ पे आना है। अगर आपके पास स्टैटिक आईपी एड्रेस है तो यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपके पास यूजर PPPoE ID है तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने ये एनेबल VLAN दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी VLAN ID डालेंगे। ये आप अपने सर्विस प्रोवाइडर से ले सकते हो फ्रेंड्स। मेरे केस में 1240 है, ये मैं डाल देता हूँ। उसके बाद आपने फ्रेंड यहाँ पे यूज़र नेम डालना है। यूज़र नेम आप अपने सर्विस प्रोवाइडर से ही मिलेगा। यूज़र नेम डालने के बाद आपने यहाँ पे password डालना है। आमतौर पर यहाँ पे जो password है स्मॉल लेटर के अंदर password ही होता है। उसके बाद यहाँ पे जो सर्विस नेम है वो आपने डालना है। मेरे केस में BSNL का है, अगर आपके पास दूसरी कंपनी का है तो आपने वो डाल देना है। आपने यहाँ पे internet ही रखना है। उसके बाद फ्रेंड आपने पोर्ट वन, पोर्ट टू और जो ये वायरलेस फाइव गीगाहर्ट्ज़ का है इस पे और टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अप्लाई करना है आपने। अप्लाई करने के बाद आपने स्टेटस में आना है।
उसके बाद वैन इन्फो पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देखोगे कि आपका जो नेट है वो चल गया है। उसके बाद फिर दोबारा से आपने नेटवर्क में आना है और 5 गीगाहर्ट्ज़ 2 गीगाहर्ट्ज़ की आपने सेटिंग करनी है। अभी मैं आपको 5 गीगाहर्ट्ज़ की सेटिंग करके दिखाता हूँ। आपने 5 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लिक करना है और जो आप यहाँ पे देखोगे एस एस I D, यहाँ पे अपने wifi का नाम लिख लेना है जो भी है। अभी मैं जैसे कि अपने wifi का नाम लिख लेता हूँ, जैसे कि मैंने अपने wifi का नाम लिख लिया है। उसके बाद आपने अप्लाई कर देना है। उसके बाद आपने पासवर्ड लगाने के लिए सिक्योरिटी में जाना है और आप यहाँ पे आके इसका पासवर्ड लगा सकते हो फ्रेंड्स। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे इसका पासवर्ड लगा देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद आपने अप्लाई चेंजेस पे क्लिक कर देना है। आप देखोगे कि आपकी जो पासवर्ड है वो भी चेंज हो चुका है फ्रेंड्स। उसके बाद आप है जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ है वो भी आपने इसी तरह से सेटिंग करनी है। अगर आप इसमें अपने लैंडलाइन की सेटिंग करना चाहते हो तो उसके लिए फिर नेटवर्क में आके internet पे आना है, आपने ऐड न्यू कनेक्शन पे आना है। यहाँ पे ब्रिज की जगह राउट पे रखना है आपने, I P V four रखना है आपने यहाँ पे। उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है गेट एड्रेस वाया I S P. उसके बाद वीलैन I D है वो भी आपने एनेबल करनी है। ये वीलैन I D तकरीबन यही होती है, 1830 है, ये सीरीज के हिसाब से होती है। आप अपने सर्विस प्रोवाइडर से ये पूछ सकते हो। उसके बाद आपने जो ये internet दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपने वी ओ I P या वॉइस कॉल सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपने नीचे आना है और अप्लाई पे कर देना है। उसके बाद आपने एप्लीकेशन में आना है फ्रेंड्स। एप्लीकेशन में आके आपने एडवांस नेट पे आना है और आप ये जो सिप का ऑप्शन देख रहे हो इसको एनेबल कर देना है। उसके बाद सेव अप्लाई। उसके बाद वी ओ I P में आना है आपने। उसके बाद आप देखोगे कि यहाँ पे आपने कुछ एड्रेस दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे आपने एड्रेस डालना है। आप ये एड्रेस सेव कर सकते हो, ये एड्रेस आपने यहाँ पे डालना है। उसके बाद आप देखोगे कि सेकेंडरी है, सेकेंडरी में भी आपने यही डालना है फ्रेंड्स। उसके बाद प्रॉक्सी एड्रेस आ जाता है, प्रॉक्सी एड्रेस में भी आपने ये नहीं डालना, ये वाला डालना है, आप देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद आपने आउटबाउंड प्रॉक्सी एड्रेस में आना है, इसमें भी आपने यही एड्रेस डाल देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। उसके बाद आप आओगे सिप डोमेन पे, आपने ये वाला सिलेक्ट कर देना है। आप देखोगे जहाँ पे भी सिप का एड्रेस आ रहा है तो आपने यहाँ पे ही यही डालना है। उसके बाद आप आओगे सेकेंडरी पे, सेकेंडरी पे आपने ये टिक मार्क कर देना है। यहाँ पे सब्सक्राइब पे आपने टिक मार्क नहीं करना है। प्रॉक्सी एड्रेस भी डालना हमें यही, यहाँ पे भी हम टिक मार्क कर देते हैं। फिर दोबारा से हम अपना प्रॉक्सी एड्रेस डालते हैं।
शिफ्ट डोमेन डाल जाते हैं। आप देख सकते हो जो मैंने सेटिंग की है सेम सेटिंग ऐसे ही आपने करनी है। उसके बाद यहाँ पे आपने एनेबल कर देनी है। यूज़र नेम आप अपना जो आपका लैंडलाइन नंबर है आपने वो डालना है। मैं यहाँ पे अपना लैंडलाइन नंबर डाल देता हूँ। आपने इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करके नीचे वाले में आपने इसको पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपने जो ये यूजर पासवर्ड है ये आपने डालना है। ये यूजर पासवर्ड ही भी आपने अपने सर्विस प्रोवाइडर से ही मिलेगा। मैंने अपना पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद आप सेव चेंजेस पे क्लिक करोगे, ये सेव हो जाएगा। उसके बाद आपने स्टेटस में जाना है और VIOP पे क्लिक करना है। आप देखोगे कि ये रजिस्टरिंग हो रहा है। जब ये रजिस्टर्ड हो जाएगा तो आपका जो लैंडलाइन नंबर है वो भी काम करना स्टार्ट कर देगा। आप देख सकते हो ये मेरा रजिस्टर्ड हो चुका है। अब मेरा लैंडलाइन कनेक्शन भी काम करेगा और नेट भी चल रहा है। तो आप इस तरह से करके फ्रेंड अपने किसी भी ONU की सेटिंग कर सकते हो या कॉन्फ़िगर कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का thanks.